तो सुमक्रीज के अंदर आप सभी गास्टों आगे तो आज इस विडिए के तरह में बात करने में वाले कारी स्ट्रीट गेम की नई अपडेट के बारे में जो 1.2.2 आई है इस बार भी मतलब हर महीने की तरह इस महीने भी इन्होंने अपडेट दे दिये और यह जो अपडे जिसमें Helio G80 प्रोसेसर है तो यहाँ पर जो gameplay देख रही हुना आप यह है हमारे Vivo V27 जिसमें गेम स्मूध चल रहा है बट एंड्रोइड के अंदर रियालेटी बतारों में यह लोग अभी भी कुछ नहीं कर पाए हैं बहुत सारी कमियां एंड्रोइड के अंदर अभी भी कि यह लोग उस चीज़ों को fix नहीं कर पाएं यह एक मात्र गेम ऐसा है जो और ग्लोबल लॉंच के बाद भी फुल ऑन आप्टिमाइस है नहीं कई फोनों में तो यह सपोर्ट ही नहीं करता है और कई फोनों में यह अभी भी लैक करता है यहाँ पर यह थोड़ा बहुत अ कर देना थी हैं लोगों क्योंकि मज़ा बिलकुल नहीं तो अब जो सुच कर लिया हमने 6GB RAM के अंदर कर लिया यहाँ पर सैमसंग 822 का गेमप्ले आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर हम सेटिंग ग्राफिक्स की पूरी फुल कर लेते हैं फुल कर लेते हैं ग्राफिक सकते हो लेगा आप लोगों को क्लियर नजर आ रहा होगा यह हमारे लोइंड डिवास का हाल है मैं आपको एक चीज बताऊंगा यार मुझे यह चीज समझी नहीं थी यह लोग बिना कुछ गेम को अप्टिमाइज किये हुए माथे पर पटक देते हैं गेम लाकर रियल बता यह लग लग चीज आती है इसके अंदर और अगर गेम इतना लेक करेगा तो बंदें खेलेंगे कैसे आदे से जादवा जंसंगा इंडिया के अंदर लोइंड डिवास वालों की है तो भाई इस गेम को कैसे कोई खेल सकता है मुझे तो यही समझ में यारा यार यह लोग क् यह से किते हैं लगें वह यह कारेक स्ट्रीट वालों गेम को बहुत अच्छी तरीके से अप्टिमाइज कर दो ता कि यह लोइंड डिवास के अंदर बीजिली दानी कर सके मुझे पता यह बहुत ही हाई-लेवल का ओपन वड गेम है लोइंड डिवास के अंदर थोड़ा कम सपोर्ट करता है बट यार 6GB RAM Samsung A22 उतना भी लो नहीं है जितना होना चाहिए मतलब कि इन फोनों के अंदर भी डंक से नहीं चल रहा है गेम यह आप खुद बताना मुझे कि आप कौन सा डिवास यूस कर रहे हो और यहां पर हम फुल सेटिंग कर देते हैं फिर आप देखन को मिलेगी आपको इतना लैग और इतना हेंग होगामारा फॉन की में क्या बताऊ हो फॉन नहीं होसरे घम हूं और यह तो यहां पर आपको ग्राफिक्ण के अंदर तो कोई कम ये देखने को नहीं मिलती देखो फटा के भी फूट रहे हैं सामने लगता है हमारे शिर्राम जी आ रहे हैं और अमेरिका में भी इस बात की खुशी और जशन मनाया जा रहा है तो मैं एक चीज़ बता देता हूं देखो यहां पर लेग आपको क्लियरली देखने को मिल रहा है बहुत अब बताओ यार ऐसी चीज को कौन खेल सकता है भाई ऐसे गेमप्ले को कौन खेलेगा यह तो मैंने रिकोर्डिंग ओन कर रहा है इसलिए थोड़े 70% इसके अंदर लेक कर रहा है अगर मैं रिकोर्डिंग बंद करके खेल रहा था ना भाई उसमें भी मुझे इतना ही लेक देखने को मिला ह मेली रहा होगा यार मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि मैं अपना फॉन तोड़ दू मैं मेरा जो लोइन डिवाइस उसको फेक दू मैं रियल्टी बताऊं तो बट यार फेकने की हिमत नहीं होती क्योंकि आप लोगों के लिए कंटेंट मुझे लेके आने पड़ते हो ताकि आप लोगों की आँके खूल सके कि आखिरकार यह क्या करे जा रहे हैं यह गेम है नहीं है या फिर कभ होगा या हुआ कितना इसलिए मुझे लोइन डिवाइस रखना पड़ता है तुम लोगों के लिए बट तुम लोग उतना सपोर्ड मुझे करते नहीं हो पता करो भाई को चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि हमेरे चैनल की रीच बहुत डाउन जा रही है भाई क्या कर रहे हो चैनल खतम ही हो जाएगा इसे तो बिल्कुल फिर तुम्हार लिए मैं कंटेंट लेकि आए नहीं पाऊंगा ऐसे इंट्रस्टिंग तो सपोर्ट करना बनता है यहां पर आप लिए देख सकते हो ग्राफिक तो ठीक है बाट फोन लेक बहुत जादा कर रहा है बहुत जादा अभी बहुत जादा अभी नोगों ने कोई चीज यहां पर आप्टिमाइज नहीं किया लोइंड डिवाइस के लिए अभी बिए ग आई होप कि आपको छोटा सा वीडियो मेरा काफी इंफोमेटिव लगा होगा अच्छा लगे तो लाइक कर देना बुर लगे तो डिसलाइक भी कर सकती हो कोई दिक्कत नहीं है बट इस गेम के उपर मुझे असा लगता है कि शायद हमें रुख जाना चाहिए यारब क्योंकि लोट इवास के अंदर मिल्कुल इस गेम के बसकी नहीं है चलना नहीं है नहीं है यार और अगर आप एक कंटेंट केरेटर बना चाहते हो कि तो भूल कि मत करना यार कोई सब्सक्राइब नहीं करेगा चैनल को तो अबस्यां के वाइटियो यार थैंक्यू